आज हजारों लोग ऐसे हैं कलीशिया में जिनको दस-दस साल हो गए हैं प्रार्थना करते हुए कि परमेश्र मुझे पवित्र आत्मा से क्या कर भर मुझे गहरभाशा चाहिए और आज तक गहरभाशा उनके पास आया नहीं क्योंकि उन्हें क्या लगता है किसी दिन उपर से दया होगी और उपर वाला नीचे दे के बोलता है तो कब बुद्धिमान बनेगा तो कि बाइबल कहती आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ किसकी जिम्मारी अगर मैं आपको ये बोलू जाओ अभी लुधियाना चले जाओ इसका मतलब मैं देख चुका हूँ लुधियाने जाने का रस्ता आपको मालूम है लुधियाने जाने का किराया आपके पास है आप लुधियाना जा सकते हो मैं आपने दो साल के बच्चे को नहीं बोलूगा जा लुध्याना मुझे मालूम है वो अभी अकेला लुध्याना नहीं जा सकता पर आप जा सकते हैं पर मेश्वर ऐसा बच्चन आपको कभी नहीं बोलेगा जो आप पूरा नहीं कर सकते अगर वो कह रहे हैं कि आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ तो किसके जिम्मेवारी ही और उसने आगे लिखा भी कैसे परिपूर्ण होना कहता आपस में कहता speaking to yourself अपने आप से कहता बात कर आज की problem बता क्या है कलिसिया आप उन चीजों को मुझ से नहीं निकालते हो जो आप देखना चाहते हो आपको नाश करती हैं आपका आप अपने मूँ से वो चितन ही निकालते हो है पैंजी मैंनों लगादा आँ मेरी एक बागा ना सोनन हो रही है मैंनों आइक बागा मेरी सोनन होई जांदी मिन कमजोरी है जो आपके मूँ से निकलेगा परमेश्वर बदल ने सकता हो शैतान दिखाने तरी बाजू सुने वचन कह रहा है उसके गोड़े खाने से ओ उसके गोड़े कहने से तो क्या बोलोगे जो वचन कहते हैं पर तुम्हें मिला क्या सुननापन पैरलाइजिस क्यों तुमने वह बोला जो तुमने महसूस किया अगर आत्मा से भरने की जिम्मेवारी किसकी आपकी चंगे होने की जिम्मेवारी किसकी आपकी सुलेमान अमीर था जिम्मेवारी किसकी थी सुलेमान की बुद्धी मान था क्यों मांगा उपर से अपने आप कुछ नहीं गिरता और ना गिरेगा पहला कुरंधिया उसकी 14 उसक जो अन्य भाशा में बाते करता है, वो अपनी उन्ती करता है, जो भविष्यवानी करता है, वो कलिस्य की उन्ती करता है, मैं चाहता हूँ कि तु सब अन्य भाशा में बाते करो, पर ये चाहता हूँ कि तुम अन्य भाशा में बाते करो, पर ये चाहता हूँ कि तुम क्या करो भविश्यवानी का मतलब से नाम बताना नहीं होता अब अपनी लाइफ के लिए भविश्यवानी करके रोज उटके कि परमिशन मेरे लिए रास्ते खोलने जा रहे है मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ने जा रहा हूँ आवचन को लेके अपनी लाई पे भावशिवानी कर सकते हूँ कि धर्मी अपने दुपहर तक जैसे सूरे बढ़ता जाता है उसका परकास बढ़ता जाएगा आज सुबह जब मैं उठाओं मैं डिकलेर करता हूँ मेरा परकास बढ़ता जाएगा मेरी चर्च का परकास बढ़ता जाएगा मैं हर एक चीज में बढ़ता जाऊँगा यह आप के लिए प्रफेषी मेरा पती नशेद छोड़ने वाला है हमें एक दिन इकटे होने वाले है यह आप के लिए प्रफेषी पर आप बोलते क्या हो मेरा पती ने शेड़ी, आप बोलते गया हो, मैं बड़ी दुखी हूँ, आप बोलते गया हो, मैं बहुत बिमार हूँ, आप बोलते गया हो, मुझे बहुत करज है, बाइब जो गरीब है, वो बोले मैं क्या हूँ, अमीर हूँ, जो पूर है बोले मैं, हाशी शीतू, जो कमज सारी उमर वेट करते रहोगे Holy Spirit से भरने की और ऐसे दुनिया छोड़ जाओगे बिना Holy Spirit के जब तक आप खुद नहीं भरोगे अपने आपको कि अधा आपस में बाते करो आपस में मतलब अपने आप से भजन साहिता से यहावा मेरा चरवा है मुझे घटी ना होगी हलिलुया मेरे निकेट हजार दाइन और दस हजार गिरेंगे वो मेरे पास ना आएगा वो अपने दूतों को मेरे निमिता करें जाकर मेरी दक्षा करें मैं रोज बोलूँगा हाई ना दाउद कदर मैं नहीं डरूँगा इसका मतलब यह नहीं उसके अंदर डर नहीं था वो आप क्या कहते हूं मुझे डर है कहीं हैं बिमारी मुझे मार ना दे अच्छा इंसान भी फसते हैं जब धरता है अयूब कहता है जिस पास से मुझे डर ठाव वह मुझे आनपड़ी अयूब के उपर वह परीक्षा आने कारण अयूब का डर था बाइबल कहती और परमेश् में काम करना शुरू करते हैं एक बंदा डालेजिस यूनिटी में काम कर रहा है और पवितरताई में सेवा में रहने वाला बंदा और उसके मुझ से क्या निकल रहा है हाई परमिश्वर मेनु कदी किटनी तर रोग ना हो भी हाई बड़ा दुखी हो दुखी हो रोग है हाई के गटनी खराब हो अंदे मारी जंदा बंदा हो हाय प्रभुच छो मर्जी होदे पर किटनी रोग मेनो कदी ना होए किटनी रोग होई किटनी बतलानी पड़ी उसके सेवा मेरे नेवला इंसान, अवितरताई मेरे नेवला इंसान, आप डरेंगे, शेतान फाइदा उठाएगा, कोई महा रोग आपका हिस्सा नहीं, कोई किट्नी रोग आपका हिस्सा नहीं, कोई कैंसर आपका हिस्सा नहीं, कोई टीवी आपके परिवार का आपका हिस्सा नही आपके परिवार केंसर हिसा नहीं, शूपर हिसा नहीं, बीपी हिसा नहीं, स्ट्रोग हिसा नहीं, अगरंग हिसा नहीं, करीभी हिसा नहीं, तंगोरी हिसा नहीं, शर्मितगी हिसा नहीं, बलट के रोग हिसा नहीं, बलट के रोग हिसा नहीं, शोटी उमर हिसा नहीं, अब ल प्रिवले एले याले अलेय।